जाए भोले नाथ स्वागत है दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बाबा धान के दूसरे एपिसोड में आरें लिख Nahakka आugाने के आफ्यार हधोन के बोल बोल वम धुम क्यों करें। डूपकी लगा महार करें दूपकी लगा महार की देखिश्य एक अचमी निकलेगा यह और तारित हो रॺ यह एकळिस जेख़ो मां यह सब गया हुष। कुछकेंवा जो जो कल मृटीं मां यह सब गया है। मां यह सब गया हुष। उरीप गया माराग प्रेंट पकड़े और यहां आने के बाद प्रें में जानते ही यह अप लोग कपड़े गंदे हो जाते हैं कभी वास्रूम दिगाया या कहीं भीगत और कुछ छूत हो जाता है अच्छुप करने है और हम दो किसे कि पोखरा इस में से पवित्र कर रहा है रेडिए वान तू तू त्री यह सब कुछ लोग नहीं जो रस्तीव हैं चुमबक बांध के ठेक रहा है और पैसा निकाल गए जितनी लोग है वान तू तू त्री अच्छुप कर दिजिए यह सब निकल रहे हैं जो चड़ाने के लिए मंदिर की तरफ संकलब कराते समय जहां पर संकलब कराते हैं वही पर हम लोग का बैए पंड़ा जी के पास यहां के पंड़ा थे और अपना एक जल लेती हैं अमनों गया रहे हैं मंदिर में चड़ाने के लिए और एक जल वही पर रख दिए यह बासकी नच जाएंगे तब चड़ाएंगे आप भी आ सकते हैं अपनी मनुकामना पूर्ण होने के बाद और साथ मिल के चल चड़ा सकते हैं जाएंगे बाद के चल वाद रिपर अबाद को मनी ए, और पूर्स जाएंगे बोल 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 बो मंदिर के प्रवेश द्वार से लेकर लगबग 5-6 किलोमेटर की लंबी लाइन का सफर आपको तैय करना ही पड़ता है प्रती दिन 5 लाग से ज़्यादा स्रधालू यहां आते हैं और बाबा को जल और पित करते हैं इसरत दालूओ की संक्या काफी ज्यादा होती है इसकी वज़ा से पूरा बोल बोल राउंड करवाया जाता है और लंबी लाइन में जाती है और मंदिर में आराम से प्रवेश कर पाते हैं लोग लगबग चार से पांच किलो मेटर आपको पैदल जलना पड़ेगा मुझे बता रहे हैं तो टोटल लगबग 3 किलो मेटर पैदल जलना पड़ता है अबर यह इतना लंबा राउंड कर करके बैरिगेटिंग ना किया गया होता तो बहुत ज्यादे भीण हुया थी यह किया इसलिए लोग भूंगते रहते हैं और इसके वहाँ से भीड कम होया थी है मंदिर के इंट्री द्वार पे और आराम से दर्सन हो जाते हैं इसी रोड से हम लोग आते हैं और इधर से लवक जाके और पांची किलोंटर राउंड कर फिर वाहोस आते हैं भीड में से जाते हुए जैसे जैसे मंदिर के करीब हम लोग पहुंच रहते हैं सब लोगों की उत्सुकता बढ़ती जा रहे थी और सब लोग का जोस बढ़ता जा रहा था बोल बाम का नारा जो है सब लोग लगा रहे थे जोर जोर से चाहे वो पुरुस हो या चाहे कोई महिला हो मंदिर की एकदम नजदीक हम लोग पहुंच चुके थे क्योंकि आप लोग साइड से देख सकते हैं कि मंदिर पूरा दिखाई दे रहा था और नीचे पूरा एकदम बहुत जबर्जस्त वाली सरधालूओं की भीनिन लगी होई थी और उसको देख के हमें काफी खुसी हो रही थी कि हम लोग मंदिर के पास पहुंच चुके हैं मंदिर के अंदर प्रवेश करने वाले हैं नीचे आए चुके हैं साड़ी सीडियों को और सारे जो भी हॉल से वेटिंग वाल सब को पार करके यह सकता है सामने ही मंदिर है है नीचे इस दो रोग में अज़स्तर आच हो चुके हैं जोल चड़ा चुके हम लोग खुकतु मुंदिर में जल चड़ाने के बाहर आगको और बहर आने के बाद आने के बांसまだ भर बार कि लिए और सबके लिए प्रसाइब अठाइब हां कि और सुपने समान भी ले लिए है अस्टिया करका बाहर के लिए ये चल्म बास्केनाथ के लिए यहां पर अच्छा का सा मेला भी मिल जाता है सावन का मेला आपके यहां प्याते हैं तो पुजा से रिलेटेड और जरुवते आम जरुवते जो भी हमारी होती है कपड़े उसके अलावा बहुत तरह हैं हर तरह के माला हैं बरतन है जैलेरी हैं फुया पार्ट से समद्धि जैलरी है सब खुछ है अब लेवल अच्छा खासा मेला है आप यहां आके मेले का भी आना भी आखा सकते हैं सौपिंग पर सकते हैं बहार आने के बाद हमें बस मिल गई है जो बस बासकी नथ जाएगी और करना से पर परसुन 70 रुपय हैं और एक और option भस धर उपर चड़के जाते हैं तो पर परसुन 50 रुपय है यह बस है राइवे ब्स बास्कीनाथ जाती है लिए चलते हैं बसकीनाथ और दिखाते हैं आपको से तमय के लिए क्योंकि वीडियो बनाना मज़े आगा यह सोच को बस को उपर जा रहा है चलिए बॉम अखिल बाग उचड़िये तो लो चगा बनाओ चलिए लगे निए पोल चलिए लिए बनाओ सेटों यह सबतेटाइए जिलों अन्फिर जाए जाएगा है वह इतुदे कर्णा लिए वोट करना दूट लां पर अटै कीम सब्सक्राइगा आए आए हैं आप आ इसले वाएं अम इसलिए बाया है मज़े के लिए बोलता नीचे बोल बांब जो थुत लग जाइगा निए टोपी बांब पाहर जाएगे तो हिसतार लोगा जाएगा जिसी को चौट लग जाएगा तो में तो आप लगो आपको शाया थिया थे भाहता सिरे हाथ आप आप तो हसलो यार इतने लोगा थादी है यहां तक आपने वीडियो देखा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और साथी साथ कमेंड में हर हर मादेव लिखना ना भूलिए और चलिए अगली वीडियो में मैं आपको बासकीनत पूरा बस के उपर से बैठ के यात्रा दिखाऊंगा और जबरजस्त वीडियो आने वाला इसलिए चैनल को सब्सक्राइब कर लिजिए और मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए जय भोलेनात